Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। drone आसमान में भरता है उड़ान, तस्वीर लेता है, वन्य जीवों की शिकारियों से रक्षा करता है और यहाँ तक कि भूकंप आने पर बचाता है लोगों की जान। तो क्यों न हो जाए drone के साथ थोड़ी जान पहचान। शीर्षक है, आखिर drone है क्या? Original story tell me what is a drone by Pratham Books. कहानी लिखी है Shabnam Minwalla, चित्रांकन Ruchi Bakshi, हिंदी में अनुवाद Rishi Mathur, कहानी का वाचन Asawari Doshi. कभी हुआ है drone से आमना सामना? पंख होते हैं इनके कई, पर ये व्याध पतंगे नहीं। घरों की छतों से भरे उड़ान, लेकिन पक्षी से अलग इसकी पहचान। उड़े पेट में क्या-क्या लेकर, कंगारू नहीं है drone मगर। तट पर सीमा का पता वो जाने, शहर में इकबाल का घर पहचाने, लेकिन जासूस नहीं है drone. तीस मिनट में पार्सल पहुंचाए, पर डाकिए से अलग अपनी पहचान बताए। फिर drone क्या है आखिर? एक मशीन है होशियार। आसमान में भरे उड़ान, उड़ते हुए फोटो खींचे, पते ठिकाने की करे पहचान, जगह जगह पहुंचाए सामान। अभी drone सीख रहे हैं अपना काम, हो जाती है उनसे कभी चूक भी, इमारतों से टकरा जाते हैं कभी, कभी उड़ते उड़ते गिर पड़ते हैं धड़ाम। पर ऐसे भी नियम है जिनसे इनकी उड़ान पर लगी है लगाम। एक दिन drone आसमान में छा जाएंगे, दूर पहाड़ी गांव में झटपट दवाएं पहुंचाएंगे, जंगल में बाघों को गिनकर उन्हें बचाने में हाथ बटाएंगे, धरती के कोने-कोने के चित्र खींच कर लाएंगे। एक दिन drone सीमा के घर बिरयानी पहुंचाएंगे, लाइब्रेरी से किताबें लेकर इकबाल के घर दे आएंगे। खिड़की से झांको तो चिड़ियों संग उड़ते दिख जाएंगे। जल्दी ही हम सब drone से परिचित हो जाएंगे।
तो कैसी लगी drone के बारे में कविता रूपी जानकारी? तो और ऐसी बहुत सारी जानकारियाँ सुनने के लिए और कहानियाँ सुनने के लिए Booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। धन्यवाद। Bye bye.